हेलो दोस्तों, मैं हूं gaurav एंड पिछले वीडियो में अपन ने सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट किया था इस कोड की हेल्प से। सबसे पहले तो मैं उसको डिस्ट्रॉय कर देता हूं, Terraform destroy command hyphen hyphen auto approve, right. आप ये भी कर सकते हो, यहाँ पे भी अभी आपसे कंफर्मेशन नहीं पूछेगा, लाइक कि हाँ भाई तू डिलीट ही करना चाह रहा है क्या, कर देगा, ठीक है। डिस्ट्रॉय हो चुका है, अभी आप इसको रिफ्रेश करके देख लो, कोई भी सिक्योरिटी ग्रुप नहीं है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, अब अपन क्या करने वाले हैं, ए डब्ल्यू एस इंस्टेंस पे देखते हैं कि कुछ सिक्योरिटी ग्रुप का कुछ है क्या। Command F S E C U R I T Y, ठीक है। तो चेक करो यहाँ पे आपको कुछ मिलता है क्या, ये दिख रहा है आपको सिक्योरिटी ग्रुप। चलिए कॉपी कर लेता हूँ ये। एंड एक चीज़ और ध्यान रखना दोस्तों, यहाँ पे ये नेम ले रहा है, ठीक है, बट ये नेम कब ले रहा है, जब आप E C two classic use कर रहे हो, बट अपन जो है वो वी पी सी के साथ यूज़ कर रहे हैं, तो अपने को यहाँ पे ग्रुप्स का I D देना है, ठीक है। एनीवे मैं ये कॉपी कर लेता हूँ सिक्योरिटी ग्रुप्स एंड अपने कोड पे आते हैं। लाइक ये जो कोड अपन ने बनाया था इसको अनकमेंट कर देता हूँ मैं, और इधर भी अपना कोड था इसको भी मैं कर देता हूँ अनकमेंट, ठीक है। तो सबसे पहले अपन क्या कर रहे हैं, एक की पेयर बना रहे हैं, then उसके बाद में इस फाइल के अंदर क्या कर रहे हैं मैं आपको वो बता रहा हूँ, ठीक है। मैं ये नहीं बता रहा कि ए डब्ल्यू एस क्या करेगा, Terraform सबसे पहले क्या बनाएगा, फिर क्या बनाएगा, फिर क्या बनाएगा, मैं उस बारे में बात कर ही नहीं रहा अभी तक, ठीक है। उसके बाद में सिक्योरिटी ग्रुप पे अपन आ गए, उसके बाद में अपन ने प्रिंट करवा लिया सिक्योरिटी ग्रुप का I D. And अब अपन क्या करने वाले हैं, यहाँ पे ये जो इंस्टेंस है इसको अपन अपना सिक्योरिटी ग्रुप को बताने वाले हैं कि भाई ये जो इंस्टेंस है इसका आ, इसको कौन सा सिक्योरिटी ग्रुप अटैच होगा। तो यहाँ पे अपना सिक्योरिटी ग्रुप का अपने को आईडी मिल रहा था, बट ये एक लिस्ट लेता है, तो मैंने यहाँ पे स्क्वायर ब्रैकेट दे दिया है एंड स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ये कंट्रोल एक्स, इसकी भी कोई ज़रूरत नहीं थी, राइट, एंड कमांड we, ठीक है। यहाँ पे भी मैं कमांड दे के दूँगा। तो आप सिंपल सा देखिए, ये अपनी एक फाइल है एंड इस फाइल के अंदर अभी मैंने ये चीज़ भी ऐड करवा दी है। चलिए ये सारी चीज़ हो गई। अब अपन Terraform अप्लाई करके देखते हैं। तो अपन ये चीज़ देखते हैं कि भाई अपना जो ई सी टू इंस्टेंस है उसको ये सिक्योरिटी ग्रुप अटैच होना चाहिए, ठीक है। की भी ये वाली अटैच होनी चाहिए जो अपन ने ऊपर बनाई है। इन शॉर्ट अपना जो ई सी टू इंस्टेंस आएगा उसको ये वाली तो की अटैच होनी चाहिए, ये वाला सिक्योरिटी ग्रुप अटैच होना चाहिए एंड अपन ये सारे के सारे पोर्ट एक्सेस कर पाएँ उसके, ठीक है। एंड अपन केवल पोर्ट एट्टी करके देखने वाले हैं and port twenty two upon S S H के लिए यूज़ करने वाले हैं। तो ये दो पोर्ट देखने वाले हैं अपन, ठीक है। चलिए तो पहले तो क्या कौन सी कमांड चलाने वाले हैं अपन, Terraform वैलिडेट, उसके बाद में कौन सी चलाएंगे अपन, Terraform एफ एम टी, उसके बाद में कौन सी चलाएंगे अपन, Terraform प्लान, उसके बाद में अप्लाई। Terraform इनिट कमांड वो मत भूल जाना यार दोस्तों, है ना। तो Terraform वैलिडेट के बाद में एफ एम टी भी चला लेते हैं, Terraform प्लान भी चला लेते हैं। तो अगर अपन ने ये चलाया है तो आप यहाँ पे देख सकते हो, लाइक इंस्टेंस से रिलेटेड अपन इंफॉर्मेशन देखने वाले हैं। सबसे पहले ये जो है ये की पेयर का है, ये सिक्योरिटी ग्रुप का है, अपना इंस्टेंस कहाँ है, ये रहा। इसके अंदर देखो अगर आपको कुछ दिख रहा हो तो देखो की का नेम आपको दिख रहा है, राइट। एंड आपको यहाँ पे उसका आईडी तो दिखेगा नहीं, सिक्योरिटी ग्रुप्स का आईडी, राइट, क्योंकि वो पता ही नहीं है ना, क्योंकि सिक्योरिटी ग्रुप क्रिएट होने के बाद में पता चलेगा। चलो Terraform apply hyphen auto approve, इधर चलते हैं अपन, या जहाँ पे अपना इंस्टेंस बनेगा। तो अभी ध्यान रखो, देखो कोई की भी नहीं है ना कोई अपने पास सिक्योरिटी ग्रुप है, बट ये सब बन जाएंगे, ठीक है। ये तो जो अपन ने पहले टर्मिनेट किए थे वही इंस्टेंस है, अभी जो रनिंग इंस्टेंस है वो नहीं आए हैं। तो दोस्तों मेरे यहाँ पे ये एरर आ चुकी है एंड अब इसका सॉल्यूशन क्या है, तो मैंने देखने के बाद मुझे ये लग रहा है कि यहाँ पे V P C security group I D जो थी अपने को ये डालनी थी एंड मैंने यहाँ पे डाल दिया है सिक्योरिटी ग्रुप्स, राइट। तो एक बार ये चीज़ चेक कर लेते हैं एंड ट्राई कर लेते हैं एक बार वापस। तो सबसे पहले तो मैं आ, सबसे पहले तो मैं Terraform डिस्ट्रॉय कमांड चलाता हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता, एंड उसके बाद मैं Terraform, चलो सबसे पहले Terraform डिस्ट्रॉय से सब कुछ जितना भी क्रिएट हुआ है लाइक कीज़ वगैरह जो क्रिएट हो गई होंगी वो भी डिलीट कर देते हैं। एंड अभी Terraform अप्लाई कमांड चलाता हूँ मैं वापस। तो चलो दोस्तों अपना ऑटोमेशन चल गया, आप ये गलती मत करना। और मैंने ये चीज़ जब मैंने ये चीज़ कॉपी की थी तब मैंने उस टाइम पे भी नोटिस किया था एंड पता नहीं मैंने क्या सोच के वापस इसी चीज़ को कॉपी पेस्ट कर दिया। अगर आप वी पी सी में बना रहे हैं, जनरली अभी अपन लोग वी पी सी ही यूज़ करते हैं, तो आपको ये वाला आर्ग्यूमेंट पास कराना है ना कि ये वाला। क्लियर। चलिए तो फाइनली अपने तीनों रिसोर्स क्रिएट हो चुके हैं। अब अपन चलते हैं अपने ए डब्ल्यू एस कंसोल पे एंड यहाँ पे मैं इसको रिलोड करता हूँ। जैसे ही मैं इसको रिलोड करूँगा तो एक इंस्टेंस यहाँ पे दिखाएगा, ये एक इंस्टेंस आ गया जो अभी अभी क्रिएट हुआ है, ठीक है। एंड इस इंस्टेंस पे क्रिएट होने के बाद में अपन इसका सबसे पहले सिक्योरिटी चेक चेक कर लेते हैं कि भाई इसको वही सारे सिक्योरिटी ग्रुप अटैच होने चाहिए जो अपन ने बोल रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सिक्योरिटी ग्रुप लोड हो रहा है and allow T L S, right, ये वही सिक्योरिटी ग्रुप है। अगर आप देखो इस पर इनबाउंड रूल में नीचे आके तो ये देखिए, right, port eighty, port twenty two, port four four three and port three three zero six जो है ये सारे के सारे ओपन हो गए हैं इसमें। एंड उसके बाद में एक चीज़ जो अपने को देखनी थी, क्या देखनी थी कि ये जो इंस्टेंस है इसको की पेयर कौन सा लगना चाहिए, इसको की पेयर लगना चाहिए था की टी एफ वाला। चलिए तो अब इस मशीन को एस एस एच करने का टाइम आ गया है। तो S S H hyphen I I D underscore R S A and इस मशीन का पब्लिक I P कितना है, चलिए अब ये अपने चेहरे पे जंग जीतने वाली स्माइल आने वाली है, इसको एस एस एच होते ही, राइट, एंड यस, एंड आप उस मशीन के अंदर एस एस एच कर चुके हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अपन ने इस मशीन को तो एस एस एच कर लिया, राइट, अपने चेहरे पे जंग जीतने वाली स्माइल आ चुकी है, राइट। अब देखो अब यहाँ पे वापस प्रॉब्लम क्रिएट होगी। प्रॉब्लम क्या क्रिएट होगी, मैं इस मशीन से कुछ भी एक्सेस करने का ट्राई करता हूँ, राइट, मैं A P T get update चलाने का ट्राई करता हूँ, ये नहीं चलेगा, ठीक है, नहीं चलेगा। उसके बाद में पिंग करने का ट्राई करता हूँ, ping eight dot eight dot eight dot eight, ping नहीं करेगा। उसके बाद में पिंग करने का ट्राई करता हूँ Google Google dot com, ping नहीं करेगा। इन शॉर्ट क्या क्या गलती कर दी अपन ने यहाँ पे, गलती नहीं की है। जब भी आप क्या करते हो, कोई भी एक सिक्योरिटी ग्रुप बनाते हो ना, तो बाय डिफ़ॉल्ट जो बनाता था ना, ये क्या नाम है अपना Terraform, तो Terraform क्या करता था लाइक कि भाई सारे के सारे ना इनकमिंग एंड आउटगोइंग ये अलाउ कर देता था, बट इनकमिंग केवल वी पी सी के लिए रहता था एंड आउटगोइंग जो रहता था वो पब्लिकली भी रहता था। समझ में आ रहा है आपको? अब इसने क्या किया, इनकमिंग तो सारे के सारे पोर्ट जो जो अपन ने दिए थे वो सारे के सारे पोर्ट इनकमिंग तो अलाउ कर दिए, बट आउटगोइंग मतलब क्या, इस मशीन से बाहर कुछ भी नहीं जाएगा। इस मशीन के अंदर तो आप इन ये जो चार पोर्ट थे ना, जो पांच पोर्ट जो भी अपन ने ओपन किए थे, इन पे आप डेटा भेज सकते हो। अब बात आती है कि यार मेरे को इस मशीन से भी बाहर चीज़ें भेजनी पड़ेगी ना, राइट, तो वो मैं कैसे भेज सकता हूँ। तो अपन क्या करते हैं, इस मशीन को बाहर के ये किसी भी पोर्ट पे जाके एक्सेस कर सके, तो बाहर के सारे के सारे पोर्ट अपन ओपन कर देते हैं। तो वो कैसे करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। तो अपन चलते हैं सिक्योरिटी ग्रुप में एंड यहाँ पे ये ईग्रेस वाला देखो, बस आपको ये कॉपी करना है। एंड इस बार मैं डायनेमिक पोर्ट यूज़ नहीं करूँगा, command V and control S. And दोस्तों यहाँ पे अपन Terraform अप्लाई कमांड चलाएंगे, आपको बहुत ही अच्छा एक रिजल्ट दिखने वाला है, राइट। अभी तक अपन क्या करते थे, डिस्ट्रॉय कर देते थे एंड उसको यूज़ कर लेते थे। अभी मैंने सिंपली क्या किया, सारे के सारे पोर्ट मैं ओपन कर रहा हूँ भाई कि ये जो मशीन है ये बाहर किसी भी पोर्ट पे जाके कनेक्ट हो सकती है, ठीक है। प्रोटोकॉल यहाँ पे माइनस वन का सिंपली मतलब कुछ भी नहीं होता, तो इसको ऑल माना जाता है कि भाई सारे किसी भी प्रोटोकॉल पे ये बाहर जा सकता है, ठीक है। साइडर ब्लॉक ये चीज़ आपको पता ही है सिंपली कि ये आप बाहर किसी भी पोर्ट पे, I mean I P V four and I P V four के किसी भी I P from anywhere, इसका मतलब ये रहता है, ठीक है। इन दोनों का मतलब यही रहता है। चलो सेम यही चीज़ अगर ये यहाँ पे कॉपी कर ली तो मैं इसको यहाँ पे भी डाल ही देता हूँ, राइट। चलिए अब देखो, अब मज़ा आएगा आपको आउटपुट देखने में। सबसे पहले तो मैंने जो जिस इंस्टेंस के अंदर मैं हूँ इस इंस्टेंस से मैं बाहर निकल गया।
Terraform प्लान कमांड चलाता हूँ, ठीक है। एंड अब आपको पता चलेगा कि Terraform प्लान कमांड इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। Terraform प्लान क्या करेगा, आपका करंट प्लान रीड करेगा, T F state I I mean आपका T F state file read करेगा एंड आपका जो अभी करंट क्या क्या चेंजेस हुए हैं वो रीड करेगा और आपको ये बताएगा कि भाई यहाँ पे ये चीज़ डिलीट होएगी, ये ऐड होएगी, ये डिलीट होएगी, ये ऐड होएगी, ये डिलीट होएगी, ये ऐड होएगी, ठीक है। तो देखो वो जो आपकी स्टेट थी वो रिफ्रेश कर रहा है एंड उसके बाद में अभी आपको आउटपुट दिखाने वाला है। दिखा आपको यहाँ पे वो ये जो चीज़ है ये डिलीट कर देगा। मतलब क्या, सारे के सारे पोर्ट में मैंने I P V four वाला ऐड कर दिया था, I P V six वाला भी ऐड कर दिया था, राइट। तो अगर मैं आपको बताऊं, चलिए मैं इस चीज़ को और ज़्यादा इजी करने के लिए क्या करता हूँ, मैंने ये जो चीज़ ऐड की थी मैं इसको हटा देता हूँ, ठीक है। एंड अपन वापस Terraform प्लान कमांड चलाते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे यहाँ पे इसने इस पर देखो प्लस और माइनस नहीं दिखाया, उसने ये टिल्ड साइन दिखाया है। इसका मतलब क्या होता है कि आपका जो एग्जिस्टिंग सिक्योरिटी ग्रुप था ना वही अपडेट होएगा, राइट। जो सिक्योरिटी ग्रुप होता है वो ए डब्ल्यू एस में म्यूटेबल होता है। म्यूटेबल मीन्स क्या कि आप उसको अपडेट कर सकते हो, ठीक है। अभी कि फॉर एग्जांपल आपका एक आपने ए डब्ल्यू एस का इंस्टेंस क्रिएट किया, अब आप बोलते हो कि यार मेरे को इस इंस्टेंस को ना अपडेट करना है, उबंटू की जगह ना फेडोरा की इमेज लगानी है, तो वो चीज़ अपडेट नहीं हो सकती। आपका इंस्टेंस पहले डाउन मतलब बंद हो जाएगा या फिर वो डिलीट हो जाएगा, then एक नया इंस्टेंस क्रिएट होगा। बट यहाँ पे ये जो चीज़ है ये खुद अपडेट हो जाएगा, क्लियर। यहाँ पे यही चीज़ जो है वो मेन देखने लायक है एंड बाकी तो कोई भी अनचेंज ही है सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। चलिए तो अपन Terraform प्लान कमांड चला देते हैं। तो सिंपली क्या करेगा, आपका एक रिसोर्स जो है इसको ये अपडेट कर देगा। ये देख सकते हो यहाँ पे भी कि भाई कोई भी रिसोर्स ऐड नहीं करेगा, बट जो एक रिसोर्स है उसको ये अपडेट कर देगा या चेंज कर देगा एंड कोई सा भी ये डिस्ट्रॉय नहीं करेगा, ठीक है। एंड अभी मैं आपको अगर यहाँ पे लेके चलूँ तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे आउटबाउंड रूल्स कुछ भी नहीं था ना, I mean यहाँ पे कोई भी रूल नहीं है, नो रूल टू डिस्प्ले ऐसा लिखा हुआ आ रहा है, राइट। अब अपन क्या करते हैं, मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ एंड इस पर मैंने क्लिक किया एंड सिक्योरिटी एंड सिक्योरिटी में अभी आप जाके देखो आउटबाउंड रूल्स, हाँ अभी भी नहीं आया। ओके, क्योंकि मैंने Terraform प्लान कमांड चलाई थी, Terraform अप्लाई तो मैंने चलाया ही नहीं। Terraform A double P L Y auto approve, तो आप देख सकते हो यहाँ पे आपका जो सिक्योरिटी ग्रुप है वो मॉडिफाई हुआ है, राइट। एंड अब अपन इधर चलते हैं एंड मैं इस इस वाले सिक्योरिटी वाले पेज पे वापस आता हूँ। तो एंड ये देखिए दिख रहा है आपको, ये रूल्स ऐड हो गए, क्लियर।
अब अब वापस चलते हैं एंड वापस अपन पिंग वगैरह करने का ट्राई करते हैं। चलिए एस एस एच अपन अपने मशीन में आप देखिए fifty four dot two zero eight dot nineteen dot thirty, यही आपका आ, इस मशीन का I P address. आप यहाँ से भी देख सकते हो public I P address, clear. अभी करने का ट्राई करते हैं ping eight dot eight dot eight dot eight, बढ़िया झकास। अब आपकी मशीन से डेटा बाहर भी जा रहा है, clear. And sudo hyphen i apt get install nginx करके देख लेते हैं अपन। अभी अभी के केस में देखो अपन ने लास्ट टाइम ये किया था तो क्या आ रहा था, अनेबल टू कनेक्ट, अपन इस मशीन से कनेक्ट नहीं हो पा रहे थे। अभी N G I N X nginx, yes, nginx install हो चुका है अपने मशीन के अंदर। Service nginx status T A T U S status, आपका nginx जो है अप एंड रनिंग है। अब इस पेज को रिलोड कर लेते हैं अपन, कंट्रोल are, okay. And मैंने गलती क्या करी, मैंने यहाँ पे डाल दिया H T T P S, अपन ने nginx जो चलाया वो सिक्योर नहीं चलाया। अभी आप देखो यहाँ पे simply C D slash var slash W W W slash H T M L, right, L S, यहाँ पे मैं कर देता हूँ echo this is Gaurav Sharma, है ना, एंड इस पेज को मैंने रिप्लेस कर दिया। एंड अभी मैं देखो यहाँ पे कंट्रोल are कर रहा हूँ तो this is Gaurav Sharma, right. तो ये चीज़ यहाँ पे आ गई जगह पे, बढ़िया, राइट। मतलब क्या, अपन कोई भी website आराम से इजीली होस्ट करवा सकते हैं nginx पे, राइट। अब क्या, अपन को जो अचीव करना था वो तो अपन ने कर लिया, जो टास्क अपन ने सोचा था, राइट। अब मैं क्या चाहता हूँ आपको वो टास्क बता देता हूँ, ठीक है। तो अभी तो मैं Terraform डिस्ट्रॉय कर देता हूँ पहले, जिससे आपको अपने को अगली स्टेप पता चल जाए कि अपनी अगली स्टेप क्या होगी, ठीक है। Terraform डिस्ट्रॉय, तो ये डिस्ट्रॉय होता रहेगा। And readme dot M D, अपन ने ये चीज़ सोची थी, ये सारे के सारे टास्क अपन कर चुके हैं। अब मैं क्या चाहता हूँ, जब मेरा इंस्टेंस क्रिएट हो जाए उसके बाद में उस इंस्टेंस के अंदर nginx install हो जाए, ठीक है। और nginx install होने के बाद में var slash w w w slash H T M L, और क्या नाम था इस फाइल का जिसको अपन ने अभी रिप्लेस किया था, देखते हैं अगर यहाँ पे दिख जाएगा तो। ये फाइल का नेम था, राइट, कंट्रोल शिफ्ट सी, इस लोकेशन पे ये जो फाइल का नेम था इस फाइल के अंदर कंटेंट आए हे gaurav my I P, या फिर केवल हे gaurav करके इस फाइल के अंदर कंटेंट चल जाए। इन शॉर्ट ये सारी की सारी प्रोसेस होएगी और जो आपका नया इंस्टेंस क्रिएट होएगा उसके अंदर सबसे पहले तो nginx install होएगा, और nginx install होने के बाद में उसके अंदर ये मैसेज चला जाएगा अपने आप, आपको सिंगल क्लिक भी नहीं करना है। कैसे इस चीज़ को कर सकते हैं ये चीज़ अपन देखने वाले हैं अगले वीडियो में। तो चलो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। एंड अगले वीडियो में अपन क्या करने वाले हैं मैंने आपको बता दिया। चलिए बाय बाय।